इतिहास के पन्नों में हर दिन किसी ना किसी खास घटना से जुड़ा होता है। ऐसे में 15 जुलाई के दिन भी कई बड़ी घटनाओं ने देश और दुनिया पर अपनी छाप छोड़ी। लेकिन उन्होंने उनके ओफर को ठुकरा दिया और पाकिस्तान के साथ पहले इउद में वो शहीद हो गए। उनकी निर्भीक और बहदुराना नेतरत छमता के लिए उनको नौसेरा का सेर कहा जाता है। देश दुनिया के इतिहास में 15 जुलाई की तारीक पर दर्ज अन प्र अमेर के राजा तथा मुगल सामराज के वरिष्ट सेनापती जैसिंग का जन्म आज ही के दिन 1611 में हुआ था। आज ही के दिन 1662 में इंगलेंड के राजा चौस दुती ने लंदन में रॉयल सोसाइटी को अधिनियमित किया था। पिर सिद्ध भारतिय ब्यापसाई और द आनवीर जमसेद जी जीजा भाई का जन्म आज ही के दिन 1883 में हुआ था। केरल के प्रमुख नेता पत्तम थानू पिल्लई का जन्म आज ही के दिन 1885 में हुआ था। भारत रतन से सम्मानित स्वतंतरता सेनानी और राजनेता के कामराज का जन्म आज ही के दिन 1903 में हुआ आंध प्रदेश की प्रथम महिला नेता दुर्गाबाई देश मुक का जन्म आज ही के दिन 1909 में हुआ था। भारतिय सेना के उच्च अदिकारी मुहम्मद उस्मान का जन्म आज ही के दिन 1912 में हुआ था। वो भारत और पाकिस्तान के प्रथम एउद में सहिद हुए थी। आज ही के दिन 1916 में दुनिया की सबसे बड़ी एरो इस्पेस कंपनी बोईंग की शुरुवात हुई थी। 1944 में आज ही के दिन दूसरे विस्यूद के दवरान अमेर्की सेना ने जापान पर ब्यापक इस्तर पर बंबारी आरंब की थी। आज ही के दिन 1955 में प्रथम राष प्रिद गायक बाल गंधर्व का निधन आज ही के दिन 1968 में अमेरिका और ततकालिन सोविल संग के बीच वारिजिक बिमान सेवा की शुरुवात हुई थी। 1970 में आज ही के दिन डेनमार्क ने इटली को दो सून से हरा कर पहला महिला विश्व का फुटवाल लीता था। आज ही के दिन 1989 में भारत के प्रधान मंत्री मॉरार जी देशाई ने अपने पद से इस्दीफा दिया था। 1986 में आज ही के दिन महिला क्रिकेटर संधया अगरवाल ने टेस्ट क्रिकेट में 190 रन बनाकर 200 रिकार्ड बनाया था। आज ही के दिन 1996 में प्रिंस चाल्स और डाइना ने अपने तलाक के लिए अवेदन किया था। 2002 में आजी के दिन अमेरिकी पत्रकार डेनियल परल के हत्यारे उमर शेख को पाकिस्तानी अदालत ने मौत की सजा सुनाई थी। भारतिये चिकिसा बैग्यानिक तथा परिवार नियोजन विशेसक बानो जहांगीर कोयाजी का निधन आजी के दिन 2004 में हुआ था। 2008 में आजी के दिन नेपाल में दोनों प्रमुख वामपन्थी दलों के बीच देश के प्रतम राष्टपती और उपराष्टपती पद पर नियुक्तियां तथा नई सरकार के गठन पर सहमती बनी थी। आजी के दिन 2011 में भारत ने एक धुर्विय उपग्रह प्रिक्षेपन यान PSLV द्वारा आधुनिक संचार उपग्रह जी सेट 12 को अंत्रिक्ष कप्षा में सफलता पूर्वक इस्थापित किया था। गड़ित की दुनिया का प्रतिष्टित सम्मान फिल्ड्स मेडल पाने बाली पहली महिला गड़ी तक मरियम मिरजा खानी का निधन आज ही के दिन 2017 में हुआ था। आज के इतियास में बस इतना ही कल का इतियास लेकर पुना आजिर होंगे नमस्कार।